कि यह मोटर चल रहा है बट ये रोलर नहीं चल रहा है तो अब हम देखते हैं कि समें क्या प्रॉलम है ये मोटर की कनेक्शन है और यहां से मैं ये मोटर निकालके यहां दूसरा मोटर लगाता हूं तो भी देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है यह मोटर चल रहा है या नहीं चल रहा है तो जैसा कि यह मोटर भी नहीं चल रहा है तो इसका मतलब यह मोटर और यह मोटर ठीक है इस सर्किट में प्रॉब्लम है तो यह बोड अब मैं बदल के देखता हूँ कि अब यह बोर बदल दिया है कि अब और मोटर चलने लगए तो इस तरह से यह अगर प्रब्लम आती है मशिन में इस तरह से आज चे करना है समय